हर्याने के गैंक्स्टर संदीब गोडाली की जीफ रह चुकी दिव्या पाहुजा की मर्डव मिस्ट्री सुलच के वी अन्सुलजी रह गई है दिव्या के कतल के महस चार घंटे बाद पुलिस को ये पता चल चुका था कि होटल सिटी पॉइंट में उसकी हत्या हो चुकी है पुलिस वहाँ पहुची भी और उसने होटल की तलाशी भी ली मगर जब लाश नहीं मिली तो वहाँ से फॉरण वापस लॉट गए पिर वहीं पुलिस जब आठ कंटे बाद दिव्या की लाश को ढूंडती हुई दुबारा होटल में पहुची तो लाश वहाँ से गायब हो चुकी थी कहा जा रहा है कि असल में पुलिस रूम नंबर 114 में उसकी लाश ठूंड रही थी जबकि लाश रूम नंबर 111 में पड़ी हुई थी और फिर लाश ऐसी गायब हुई कि अभी तक नहीं मिली है दरसल दिव्या होटल के माले का बजीत के साथ रिलेशन्चिप में थी मामला सुलजाने लाया था लेकिन दव्या से बहस हो जाने पर अब जीत ने एक गोली चला दी ये बात खुद होटल के मालिक ने पुलिस को बताई है यह गाड़ी हमें कल से इसके पिछे लगे वे था हमारे यहां पे केमरे में इसमें टॉल के उपर आई थी तॉल में दिखा दिया तो यहां पता चला है कि पट्रयाला के तरफ गाड़ी चलेगी यह मटर करके ना एक लड़की का और इस यहां डाल करके इस गाड़ी में लेका है जी जी कहां होता मार्व बढ़ के अंदर सीटी सीटी ओटल एक उसके यहीं गाड़ी नमबर से कंफर्म पर कलर भी वहां से आ रहा है इसके पास तो आदमी आमें सक वाक यहां आई लिए ग अब जीत ने लाश रखवाते हुई BMW कार ना देखे इसलिए बाहर की लाइट्स भी ओफ करा दी लेकिन उसे होटल के CCTV कामरे का खयाल नहीं रहा या फिर यू कहें कि वो होटल का मालिक तो है लेकिन चू की होटल इस वक्त लीज पर है इसलिए उसकी मनमानी नहीं चल सकी इसके कई घंटे बाद का अतलिका CCTV की मदद से ही खुलासा हो गया तो अबजीत गिरफतार भी हो गया लेकिन मॉडल की लाश का फिर भी कोई पता नहीं चला गुरुवार को पुलिस ने पंजाब के पट्याला से लावार इस हालत में पड़ी वो BMW कार भी बरामत कर ली गाड़ी तो मिल गई लिकिन लाश अभी भी गायब है मतलब अवजीत के गुरगे लाश चिकाने लगा चुके हैं पुलिस को कार से खुन के दब्बे भी मिले हैं जो इसका सबूत है कि लाश गाड़ी में ही थी लिकिन लाश और मॉबाइल अभी गायब है आरोपी गिरफ्त में है लेकिन लाश लापता है ये मामला फिलहाल रह सुमई बन गया है नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ, हमें सबस्क्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे है यूस 24